आदेश आदेश आदेश, जय माँ काली, MAA KALI GORAKHNATH CHOWKI से मैं भक्त गौरव राणा शालवन। आज मैं आप सभी को बताऊंगा कि माँ का नाम शिव दूती क्यों पड़ा, उसके पीछे का रहस्य मैं आप सभी को बताऊंगा। और मैं आप सभी से आग्रह करूंगा, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, बेल आइकन नहीं दबा रखा है, कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि दरबार की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंच जाए। हम हर वीडियो में आपको एक छोटा सा उपाय देंगे जिससे आप पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ करेंगे तो उससे आपको इससे आवश्यक ही लाभ प्राप्त होगा। हमारा उद्देश्य है कि सभी के घर में सुख समृद्धि हो और माँ का आशीर्वाद हमेशा हमेशा आपके परिवार पर बना रहे और आप हंसी खुशी अपना जीवन व्यतीत करें। सभी वीडियो में कमेंट करें, लाइक करें, ताकि हम आपके पास और ज़्यादा माँ के रूपों के बारे में, माँ का नाम किस किस नाम से माँ को पुकारा जाता है उसके बारे में हम आपको बताते रहे। अगर आपको वीडियो पसंद आए, लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दुर्गा सप्तशती के अंदर आठवें अध्याय के अंदर इस बात का वर्णित किया गया है कि जब माँ रणक्षेत्र में वहाँ बैठी थी तब माँ ने शिव शंकर भगवान को बुलाया और शुभ निशुभ जो महादित्य थे, जिन्होंने इंद्र से त्रिलोकी का राज्य छीन लिया था, तो माँ ने शंकर भगवान के हाथों उनके पास शंकर भगवान को दूत बनाकर उनके पास भेजा और उनसे बोला, या तो आप त्रिलोकी राजा इंद्र भगवान को दे दीजिए, अन्यथा आप पाताल लोक में चले जाए और वहां जाकर अपना साम्राज्य स्थापित करें, अन्यथा आप रणभूमि में आ जाइए और मेरे साथ युद्ध कर लीजिए। तो वहां पर माँ भगवती ने शंकर भगवान को दूत बनाकर भेजा था। तो तब से माँ का नाम शिवदूती के नाम से पड़ा और तब से माँ को शिवदूती कहने लगी। और मैं आप सभी को बता देता हूँ, जो भी हम आपको बातें बताते हैं इस श्रीमद् देवी भागवत पुराण के आधार पर, दुर्गा सप्तशती के आधार पर ही हम आपको बताते हैं। और ये भी बताते हैं किस अध्याय में कहाँ लिखा हुआ है ये। और अब हम आपको एक छोटा सा उपाय दे देते हैं, जिनको शीघ्र ही कार्य करना है, शीघ्र मनोकामना के लिए मैं आपको एक छोटा सा उपाय बताऊंगा। आपको क्या करना है, आप ग्यारह पीपल के पत्ते लेंगे, उनको गंगा जल से साफ करेंगे, थोड़ा सा चमेली का तेल लेंगे और हनुमान जी वाला सिंदूर लेंगे। उन पीपल के मालों की पत्तों की माला बना लेंगे आप और हर एक पत्ते पे राम राम लिखेंगे ग्यारह ग्यारह बार हर पत्ते पे, और पांच बूंदी के लड्डू लेंगे। मंगलवार के दिन अपनी शीघ्र मनोकामना के लिए हनुमान जी के मंदिर में जाइए, और मंदिर नहीं है तो घर में जो फोटो है हनुमान जी की उस पर वे माला चढ़ाइए, लड्डू का भोग लगाइए, वहाँ आरती और चालीसा का पाठ करें।
उसके पश्चात आप अपनी मनोकामना वहाँ हनुमान जी के चरणों में शीघ्र रखें और उनके चरणों में सिंदूर लगाकर तुरंत अपने मस्तक पर लगा लें। आपकी मनोकामना जल्द ही शीघ्र ही पूरी होगी। इसको लगातार आप पांच मंगलवार करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो शेयर, लाइक, कमेंट ज़रूर करें। और फिर मैं आपको बताऊंगा कि माँ कालिका की, माँ कौशिका की उत्पत्ति कैसे हुई। जय माता दी, जय माँ काली।